लड्डू गोपाल की पूजा और सेवा करने से दूर होती है समस्या। भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल की प्रतिदिन पूजा और सेवा करने से भगवान की कृपा प्राप्त होती है। जीवन की समस्याओं का समाधान होता है। जिस तरह एक बच्चे की सेवा की जाती है, वैसे ही लड्डू गोपाल की सेवा करनी चाहिए। समय पर उठाएं, दूध दही मक्खन का भोग लगाएं, समय पर विश्राम कराएं। उक्त विचार पंडित रुपेश पचौरी महाराज ने व्यक्त किए। माना बस्ती में संत महासभा छत्तीसगढ़ के प्रवक्ता पंडित रुपेश पचौरी महाराज ने अपने निवास पर लड्डू गोपाल का महाअभिषेक, पूजा आरती कर जन्म उत्सव मनाया। उनके निवास पर अनेक लोग लड्डू गोपाल को साथ लेकर आए और पूजा कर महाआरती की। पंडित रुपेश पचौरी महाराज ने कहा कि भगवान की भक्ति करें, घर में लड्डू गोपाल की प्रतिमा रखें, अपने घर के सदस्य की तरह सेवा करके पूजा आरती करें। इससे जीवन में आने वाली हर समस्या का अंत हो जाता है। इसी कड़ी में आयोजक भगवताचार्य पंडित रुपेश पचौरी महाराज, प्रबंधक प्रदेश प्रवक्ता संत महासभा छत्तीसगढ़ के द्वारा श्री विभानंद दौलत लल्ला जी का प्रथम जन्म उत्सव मनाया गया।
विभानंद दौलत लल्ला जी का प्रथम मंगल उत्सव पे हम सम्मिलित हो रहे हैं और एक अनोखा पहल है हमारे पूरे राधे राधे परिवार की ओर से कि पूरे विश्व पे हर घर पे लड्डू गोपाल होनी चाहिए और हर घर लड्डू गोपाल की सेवा एक बेटे के रूप में होनी चाहिए। उसी पहल में आज राधे राधे परिवार के द्वारा और मेरे पूरे परिवार के द्वारा ये प्रथम अवसर हमें प्राप्त हुआ कि हम विभानंदन दौलत लल्ला जी के पावन मंगल उत्सव को एक जन्मोत्सव के रूप में यहाँ पर हमने आयोजन किया। इसमें हमारे इस पावन कार्यक्रम में सुबह आठ बजे से लेकर के सब भक्तजनों का आगमन हुआ है। सभी ने अपने अपने लड्डू गोपालों को साथ लेकर, आप देख भी रहे हैं आपके सामने सभी लड्डू गोपाल उपस्थित हैं। और इसमें हमारे पूरे परिवार की ओर से मेरी धर्मपत्नी श्रीमती विभा पचौरी और पूरे हमारे परिवार एवं राधे राधे परिवार के द्वारा यह आयोजन चल रहा है। उत्सव में सबसे पहले तो भगवान जी का अभिषेक पूजा संपन्न हुआ है, उसके बाद भगवान जी का श्रृंगार उत्सव चला, उसके बाद अभी रात को हमारे पावन रामायण रामचरितमानस और भजन संध्या का आयोजन धूमधाम से मनाया जाएगा। और विशेष रूप से महाभंडारा सुबह आठ बजे से चल रही है, जो विगत रात को बारह बजे तक लगातार चलते रहेगी। मैं रुपेश महाराज जी आज प्रदेश प्रवक्ता संत महासभा छत्तीसगढ़ के रूप में मैं यहाँ पर उपस्थित हूँ और विशेष रूप से मेरे बीच हमारे चाचा जी भी, हमारे महेश पचौरी जी उपस्थित हैं, हमारे पापा जी विजेंद्र जी भी यहाँ उपस्थित हैं और जितने भी जनमानस यहाँ विराजमान हैं सब सबके सहयोग से कार्यक्रम चल रहा है।